मित्रू नमस्कार मैं आचरे शुमेर सास्त्री मेरा यूट्यूब चनलनों आपका स्वागत आज मैं ऐसा प्रियूप बताने जा रहा हूं कि आपकी पत्नी रिशाई की आपका गर छोड़की उसके माबाप के गर चली गई है या किसी अन्य वेक्ति के प्रेमे पढ़ गई है या कोई अन्य वेक्ति तुमारी पत्नी उपर ब्लेक बेजिक वस्षिकरन करके कोई वस्तू पेट में पिलाके उसको बगा के ले गया है या तुमारी पत्नी किसी के प्रेमे पढ़के उसके पीछे चली गई है और आपका लंबे समय का प्रेम समंद यानि दामपते जिउन चोड़के और विचेज कर दिया है आपसे अलग हो गई है और बहुत ही समझाने पर भी वो समझती नहीं है आपका क्याना नहीं मानती है और आपके साथ आन्य में इनकार करती है तो ऐसी कंडिशन में आपकी पत्नी को राजी कुशी केशे गर लाना है चाए आपके सशुर पारपूर ये मंत्र में बतूँगा इतना पारपूर में प्रियोग बतूँगा आप बदाईद होगे पंडी जी मेरी पत्नी राजी कुशी घर आ गई है सबसे पहले मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लिजी ऐसे खोब वीडियो आते हैं जो सत्य होते हैं और आप गर बेटे मेरा ये वीडियो दे के आप प्रियोग कर सकते हो और अपनी इच्चा अनुसार और अपने जो भी समश्या है यानि जो भी गरेडू समश्या है केश्य भी समश्या है वो आप गर बेटे उसका निवारन कर सकते हो और गर बेटे समश्या का लाप ले सकते हो अगर आपसे य तेरा प्रियोग है और ये प्रियोग बहुत आसान है पनुतु इस पे सावधाने बहुत बरतनी पड़ेगी सबसे पिले हमको ये प्रियोग सनिवार के दिन करना है और ये प्रियोग करते समीम अपना सीर काले कप्पे से बांद लेना है और एक पीला पितंबर अपने उपर और पितंबर होटी और फीर सपेद काझित लेना है और सम्सान कोले से पत्नी का नाम रिकना है नाम रिकने एक बाद में कुम-कुम से गरेलु कुम-कुम जो राद दिन काम रहते हो कुम-कुम से अपने पत्नी का नाम लेके पांच बिंदिया करनी है पांच बिंदिया करने के बाद में दो पीस, टू, दो पीस लविंग लोंग लेना है लोंग और इसको पर रग दीजी और जो समसान कोईले से अपने पत्नी का नाम रिखा है वो कोईला रग दीजी और एक कपूर की बोटी रग दीजी और एक पडाकी बना लीजी एशे पडाकी बना लिजी, पडाकी बनाने के बाद में एक पारपुल से पारपुल एक मंतर बतूँगा वो मंतर आप पडलीजी, वो मंतर में वो तागत है, वो सक्ति है, आपकी पत्नी कहें भी होगी, तो आपसे प्रेम होगा, आपसे महपत करेगी, उसको आपका प्रेम याद आएगा, उसको मेशुस होगा कि मेरा पत्ती है, मेरा सास है, अगर आपकी संतान है, तो मेशुस करेगी मेरी संतान है, यानि कुल मिला कि कोई भी आपकी पत्ती होगी, तो यह तागत, यह मंतर की ता अगर कोई पेट में वस्तु पिलाई वी है तो वस्तु का निकाल हो जाएगा उसका असर दूर हो जाएगा अब यह मंत्र क्या है मैं यह मंत्र मेरे डिस्क्रप्शन में में आपको बता दूंगा यह मंत्र है ओम नमो सेत्र पार मनि पत्राई अंडि आन पीड नव खंडे मद्ये कामेनी लागे अमुक्रो और अब अमुक्रो आते ही अपने पत्ति का नाम लेना है अपने खुद का नाम लेना या पत्ति का नाम लेना साथ बार और फिर अमुक्डी नाम आती है तो पत्ति का साथ बार नाम लेना है सुप प्रेम पांदिते कामवीर गोर्या तोरी सक्ति अमुक्डानी फिर पत्ति का नाम साथ बार और अमुक्डी फिर पत्ति का नाम साथ बार मुक देखे तो इज सुख होई ओम वहस्या में पुरुकुरुश्वहा यह आपको मंत्र करना है यह मंत्र करने के बाद में इसको यह प्रियोग पत्ति करना है जिसकी पत्ति नाराजों के चिले गए वोग स्वम वो खुद को यह प्रियोग करना है यानि उसका पत्ति हो गया अब यह वश्यक्र का मंत्र पढ़ने के बाद में इसको राद को स्वत्यस में एसी ही पढ़ाकी अपने विष्टर के निचे रड़ीजे और सुब्य अरलिंदा उट के आपको सवा साथ बजे इसको अपने गर में अपने माताजी का दिपर करना है सुद गीका सुद गीका दिपर करके इस पढ़ाकी को साथ बार अपने पत्नी का नाम लेके साथ बार गुमाना है साथ बार गुमाने के बाद में इस पढ़ाकी को जड़ा दीजी यह जीवी पूरी जल जाएगी मैं दावे के साथ केता हूँ जो आपने मंत्र पड़ा है जो इसमें पत्नी वस्षीकरण की सामगरी इसमिक के अंदर रखी है इसमें वो तागत होती है जो यह जलेगा तो वायू द्वारा उसकी सक्तिया वायू में बिलीन हो जाएगी और क पूर आएगा और तुरत 11 गंटे के अंदर अंदर कहीं भी होगी तो आपके पास आजाएगी यह मेरा दावा है